आइए बाबा का शुक्राना करते हैं, बाकी सब बाबा संभालेंगे। आइए आज बाबा का शुक्राना करें। हम हमेशा अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स, तकलीफ़ें बाबा को बताते हैं। जो नहीं दिया उसके लिए मन्नतें मांगते हैं, प्रार्थना करते हैं, अर्जी लगाते हैं। कभी आपने ये रियलाइज़ किया है कि बाबा ने हमें क्या क्या दिया है, उनकी रहमतें कितनी हैं? आप भले ही अपनी लाइफ कितनी भी परेशान क्यों ना हो, कुछ ना कुछ तो उस मालिक ने तुम्हें खुशी दी ही होगी ना अपनी ज़िंदगी में। कुछ तो रहमत तो हुई होगी ना उनकी। हमारी गलती पता है क्या है कि हम उनका शुक्राना करना भूल जाते हैं। ग्रेटिट्यूड फीलिंग रखना बहुत ज़रूरी है। हमेशा ये नहीं होना चाहिए कि मांगते रहें जो मालिक ने नहीं दिया है। उनकी ब्लेसिंग्स, उनका आशीर्वाद, उनकी रहमतों का एक थैंक्स तो करना ज़रूरी है ना। हर रोज़ सुबह जब उठते हो तो मालिक का शुक्रिया अदा किया करो। किसी भी काम को करने से पहले सुबह उठकर शुक्राना ज़रूर करा करो। हर सुबह जब तुम जागते हो, उस ईश्वर की बनाई प्रकृति को देखते हो, वो तुम्हें भूख से जगाता ज़रूर है, लेकिन वो किसी को भी भूखा सुलाता नहीं है। ये सब उन्हीं की रहमतें ही हैं, बाबा की ब्लेसिंग्स ही हैं। जब भी तुम्हारा मन कभी दुखी या परेशान हो कि मालिक ने तुम्हें ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, किसी की गाड़ी, घर, पैसा देखकर तुम्हें कभी कंपैरिजन होने लगे, इन्फीरियर कॉम्प्लेक्शन फील करो कभी आप, तो अपने से किसी वीक इंसान को देख लिया करो, तो खुद ही आप अपने आप ही उनको थैंक्स करोगे, दिल से करोगे, उनका शुक्राना अदा करोगे। इसलिए हरदम उस मालिक का शुक्रिया अदा करते रहो। फिर देखिए कि किस तरह उनकी ब्लेसिंग्स आप पर बरसेगी। यहाँ पर मैं आपको एक इंसिडेंट शेयर करना चाहती हूँ। मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने कहाँ पर वो इंसिडेंट देखा था या सुना था कि एक क्लास में एक टीचर होती है, वो स्टूडेंट्स को कहती है कि आपको ब्लू कलर जहाँ जहाँ दिख रहा है आपको बताना है, उसको बताना है कि कहाँ कहाँ आपको ब्लू कलर दिख रहा है। तो सारे जो वो स्टूडेंट्स होते हैं वो ब्लू कलर सर्च करने लग जाते हैं। कोई कहता है मैम स्काई ब्लू है, कोई कुछ बताता है, कुछ कोई पानी की बॉटल, कोई इंक बताता है कि ब्लू कलर है, कोई मतलब सब ब्लू कलर सर्च करने लग जाते हैं। तो उसी दौरान मैम पूछती है कि आपने क्या रेड कलर किसी ने नोटिस नहीं किया कि रेड कितनी जगह रेड था, एप्पल रेड था, बहुत सी चीज़ें रेड कलर में आपने किसी ने नोटिस नहीं किया। तो इसी तरह हमारी लाइफ में भी ऐसा ही होता है। यदि हम अपने दुखों को गिनेंगे, अपनी प्रॉब्लम्स को गिनेंगे कि भगवान ने हमें प्रॉब्लम्स कितनी दी हैं, हमने कष्ट कितने सहे हैं, तो वो ऑटोमेटिकली हमें वही चीज़ अट्रैक्ट करती है। तो इसी तरह यदि हम अपनी ब्लेसिंग्स को गिनेंगे, अपने सुखों को गिने कि भगवान ने हमें कितनी चीज़ें दी हैं, उसका हम शुक्राना अदा करते रहेंगे तो वो ऑटोमेटिकली वो ही हमें देगा। जिन चीज़ों को हम हरदम अपने मन में याद रखते हैं, दिल में याद रखते हैं, चाहे वो ब्लेसिंग्स हो, चाहे वो हमारी हैप्पीनेस हो, चाहे वो हमारी दुख हो, कष्ट हो या प्रॉब्लम्स हो, इनमें से आपकी मर्ज़ी है कि आपको क्या याद रखना है, क्या भुला देना है। तो हमेशा अपने हैप्पीनेस, अपनी ब्लेसिंग्स को ही याद रखिए, उनका शुक्राना अदा करते रहिए कि देवा आपने हमें बहुत खुशियाँ दी हैं, तो वो ऑटोमेटिकली आपको वो ही देगा। आई होप कि आपको भी इस इंसिडेंट से कुछ सीखने को मिला होगा। मुझे तो बहुत सीखने को मिला, इसलिए मैंने आपके साथ भी ये शेयर किया। तो चलिए मेरे साथ मिलकर कहिए, thank you so much Baba for everything. शुक्राना बाबा, शुक्रिया साइया, ओम साई राम, शुभ साई रात्रि।